और उनके जो ज्योतिषाचार्य arvind kejriwal हैं वो खुद ही कह रहे हैं ये सब मूलतः चोर हैं कि ये अपराधी हैं। अमित शाह जी के ऊपर केस चला, आपने कभी सड़क पे बैठे हुए लोग देखे? भगत सिंह जी का एक भ्रष्टाचारी से तुलना करना।
देश की जनता भरोसा करती है CBI और ईडी पर। देश की जनता चाहती है कि सच्चाई बाहर निकले। यहाँ पे आबकारी नीति को लेकर जिस तरीके से manish sisodia पर कार्रवाई चल रही है, जहाँ पूछताछ की बात की जा रही है, तो दूसरी ओर आम आदमी पार्टी सड़कों पर यहाँ बवाल मचा रही है, हंगामा मचा रही है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए मनोज तिवारी जी हैं। आपसे मेरा सबसे पहले सवाल होगा कि CBI की जांच में CBI की जिस तरीके से अभी कार्रवाई चल रही है, पूछताछ के लिए बुलाया गया, फिर हंगामा क्यों है?
देखो, ये भ्रष्टाचारी लोग जुलूस निकाल रहे हैं, तो भ्रष्टाचारियों को तो जनता यही कहती है ना कि तेरा जुलूस निकलेगा, ये खुद ही अपना जुलूस निकाल रहे हैं। तो भ्रष्टाचारियों के जुलूस आज भ्रष्टाचारियों ने निकाली है, कल जनता भी निकालेगी। और मैं समझता हूँ ऐसा करना ये लोग सिद्ध कर रहे हैं कि ये अपराधी हैं, वरना इस देश में कितने लोगों पे केस चला है।
लेकिन वो कह रहे हैं कि ये फर्जी है, मुझे सबूत तो दिखाइए, कुछ है ही नहीं।
अरे सबूत उनको दिखाना है, कोर्ट में जाके कोर्ट को दिखाएं, माने जनता सबूत दिखाएगी। सबूत ही दिखाने के लिए तो उनको बुलाया गया था, लेकिन उनके पास सबूत है नहीं, वो अपने उनके मन में पता है। और उनके जो ज्योतिषाचार्य arvind kejriwal हैं वो खुद ही कह रहे हैं अभी जेल जाएगा। उनके लोग नारा भी आज लगा रहे थे कि जेल के ताले टूटेंगे। अरे जेल जाएगा तब न टूटेंगे, इसका मतलब जेल जाना तय है। जब वही कह रहे हैं तो हम क्या करें।
लेकिन मेरा आपसे यही सवाल होगा कि जिस तरीके से आप देखिए, ये पहली दफ़ा नहीं है कि सिर्फ CBI को लेकर, आप राहुल गांधी जी को ले लीजिए, जब ईडी कार्रवाई करती है तो सड़कों पे बवाल मचने लगता है, सड़कों पे प्रदर्शन शुरू हो जाते हैं। तो चाहे वो कांग्रेस हो, चाहे वो आम आदमी पार्टी हो, चाहे वो दूसरी विपक्षी पार्टियां हो, जैसी कार्रवाई की बात आती है बीजेपी को घेरा जाता है। इस पर क्या कहेंगे आप?
ये तो देखिए, हमेशा से जो आरोपी होता है ना, अगर वो सच में आरोपी होता है, सच में दोषी होता है, तो हल्ला ज़्यादा करता है। अमित शाह जी के ऊपर केस चला, आपने कभी सड़क पे बैठे हुए लोग देखे? वो अपनी सच्चाई से जीत के आए। आज देश के गृह मंत्री है, पूरी दुनिया गर्व। हमारे अभी जो वर्तमान प्रधानमंत्री पे केस चला, कभी उनके लिए किसी भाजपा को सड़क पे बैठे देखा? ये सब मूलतः चोर हैं और चूंकि इनकी चोरी पकड़ ली गई है तो बचने का कोई साधन नहीं, तो हल्ला कर।
सच्चाई और राष्ट्रहित की बात की, की जाती है सर, ऐसे में भगत सिंह का नाम क्यों लिया गया?
अब बस बस अब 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 इतना ही, अब इतना ये भगत सिंह जी का बहुत बड़ा अपमान है।
बस बस भगत सिंह वाली बाइट पे, सिर्फ भगत सिंह वाली बात पे। इसके बाद मैं आपसे सवाल,
भगत सिंह जी का एक भ्रष्टाचारी से तुलना करना कितना बड़ा अपमान है। दिल्ली भी जिनको जवाब देगी, देश भी जवाब देगी।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका, बहुत बहुत धन्यवाद।